दोस्ता जम बात करने वाले हैं 2016 रिलीस्ट आ साइकोलोजिकल मिस्ट्री ट्रीलर मूवी के बारे में जिसका नाम है अहीटन लाइफ इस कानी के शिरुवात होती है एक लेली नाम के लड़की को दिखाते हुए जो सुभा सुभा जॉगिंग पे निकली थी रोस के तरह अपने यूशल रास्ते का चकर काथ रही थी वो ऐसे माजाने के उसे थोड़ा जीफ फील होने लगता है ऐसा लगता है जैसे कोई उसका पीछा कर रहा है इन फैक्ट म्यूसिक बंद करके कुछ देर इधर उतर नजर भी डालती है लिली और जैसे ही वो पीछे मुरती है उसका शक सच साबित हो जाता है पेट के पीछे से एक अंजान आत्मी जपट परता है उस पर उसे हर्ट करने की कोशिश करने लगता है अब कोई भी ऐसे certain attack के लिए prepared तो नहीं रहता लिली भी नहीं थी उसकी तो हालत ही खराब हो जाती है वो किसी तरह खुद को समालती है और जोर जोर से चिलाने लगती है इस उम्मीद में कि कोई आए और उसे बचा ले मगर उसे ये भी पता था कि इसका chance बहुत कम है क्यों आएगा यहाँ but fortunately उस दिन कोई और भी था वहाँ एक और बंदा जो शाद लिली की ही तरह जोगिंग करने आया था लिली के आवाज से वो सही समय सही जगा जा पहुचता है और उसे डाकर को पकर के रखता है जिससे लिली भाग सके इससे लिली जान से तो बच जाती है मग उसे उस लड़के को थांक्स कहने का मौका नहीं मिलता लिली डिरेक्ली पुलिस स्टेशन जा पहुचती है और एक रिपोर्ट लॉच करती है उसकी मा जैनिफर भी उसके साथ आई थी ऑफिसर चार्ल्स जो उनके फैमिली फ्रेंट भी थे वो बहुत ही ध्यान से सारे निकालेंगे मगर यहां प्रॉब्लम यह थी कि लिली अपने अटैकर की कोई डिटेल्स दे नहीं पाती क्योंकि उसका जहना तो गवर्ट था वो कैसा दिखता है उसका कोई आइडिया नहीं था लिली को बस उसने आहमले के वक्त उसका हाथ काट लिया था तो लिली के अगर वो अगर पुलिस को अपना स्टेटमेंट दे दे तो शायद कुछ मदद मिल जाए फिलहाल पुलिस से जितना हो सकता था वो कह रहे थे तो लिली भी अपने मा के साथ घर लोड जाती है मगर उसे पता नहीं चलता अभी भी कोई छुपकर उस पर नजर रख रहा है मत पर से अगले दिन उससे मिलने आता है स्कॉट उसका एक्स बॉइफ्रेड वो लिली का हाल जानने आया था और उस बहाने अपने रिष्टे को रिवाइफ करने की कोशिश भी कर रहा था लेकिन लिली को उसमें और कोई इंटरेस नहीं था जो वो अल्रेडी उसे इंफर्म क कर चुकी थी लेकिन स्कॉट को ना सुनना पसंद नहीं था वो अतना ग्रेसिव हो जाता है कि लिली के घर में उसी पर हाथ उठाने जाता है थैंक्फुल्य लिली की माँ जैनिफर तब वहाँ प्रेजन थी जिससे बात सम्हल जाती है और स्कॉट भी चुप-चाब वहाँ हलका कर सके वो सारी बाते शेयर कर सकी जो अपने मां से नहीं कर सकी और एक ऐसा ही बरसन थी कैली लेली की चाइल्धूड बेस्ट फ्रेंड कैली पे उसके लिए बहुत कंसर्ट थी उपर से लेली से सारे डिटेस जानकर तो वो और कंफ्यूज दू जाती है पताने की उस य क्या स्टोरी कुछ हजब नहीं हो रही थी क्या ये सब सिर्फ कोइंसिडेंस था एक अजान शक्स का उसके जरूरत के वक्त वहां पहुँच जाना और अपनी जान दाओ पे लगा के लेली की मदद करना कुछ साधे गणवे नियंथ नहीं हो गया उस अटाकर के पास जाकू को लगी मान के चल रही थी and luck by chance उसी दिन कैफे में उसे वो लर्का भी दिख जाता है वो और तेर नहीं करती है खुद से जाकर उससे बात करती है और उसका नंबर भी ले ले लेती है पता चलता है उस लर्के का नाम Mick Grant है शहर में नए आया है वो और फिलहाल अपने बोट म में नहीं फसना और वैसे भी उसने कुछ देखा भी तो नहीं उसे देख कर ही वो अत्मी भाग गया था कैली को उसकी बाते थोड़ी ओठ तो लगती है लेकिन वो गलत भी नहीं था बिसाइट्स लेली भी उससे लाइक कहने लगी थी इसलिए कैली और कुछ नहीं कहती दो अगर दोनों में से कोई ये नूटीस नहीं करते कि कोई छुपकर उन पर नजहर रख रहा है उधर जब घर जाकर लिली अपने मा को मिक के बार में बताती है तब उनके मन में भी वहीं सवाल आता है मिक अभी तक पुलिस के पास क्यों नहीं गया जिससे लिली बहुत उससे पुलिस को एक्स्ट्रा को इंफोर्मेशन नहीं मिलता कुछ स्टैंडर्ड प्रसीडियर्स पूरा करके उससे छोड़ दिया जाता है लेकिन हम एक चीज जरू नूटिस करते हैं कि इस में को कुछ जादा ही जल्दी है पुलिस स्टेशन से निकलने की अंदर बहुत अंकमफर्टिबल फिल कर रहा था वो अब ये कोई योशल नर्वसनेस था या फिर बात कुछ और थी वो तो लिकॉट नोस उधर कैली जब अपने घर जा रहे थी तो अचानक ही कोई उसका रास्ता रोकता है नहीं ये वो अताक है नहीं था ये स्कॉट था और वो इससे य मिक के बारे में जानकर वो सबसे पहले एक प्राइवेट डिटेक्टिव को हार करता है और मिक को बैक्राउंड चेक करने के लिए कहता है अगिर उससे भी तो पता चेले ये मिक उससे कितना बहतर है दूसरे तरफ अगले दिन सुभा लेली फिर से जॉगिंग पर निकलती ह काफे दिनों बाद लेकिन दो कदम जल्दे ही उससे पैनिक अटाइक आ जाता है वो भाग कर घर लोटाती है और केली को कॉल करके सब कुछ शेर करती है ऐसे में उससे अचानक फील होता है कि खिर्की के बाहर कोई है लेकिन चेक किरने पर उससे कोई नहीं दिखता उधर खोलने पर लेली को मिलता है एक बहुत बड़ा सर्प्राइस क्योंकि बाहर में खरा था लेली ने बस एक बास जिकर करी थी अपना एट्रस की जो से याद रहा अपने साथ एक गिफ्ट भी लेकर आया था वो एक MP3 प्लेयर क्योंकि लेली ने उसे ये कहा था कि उस हमले में उसका प्लेयर तूट गया था एक छोटी से मुलाकात में हुए चंत बातों को कोई इतना importance दे सकता है ये देखकर बहुत अच्छा लगता है लिली को कितना gearing है ना ये बंदा और sensitive भी पहले मुलाकात में ही उसने लिली का दिल जीत लिया था और उससे बात करके जैनिफर भी पिघलना लगी थी लेकिन एक मा तो आखिर मा होती है ना हजारों सवाल पूछने रखती है वो जिनके जबाब में हमें मिक का कुछ personal details मिलता है जैसे मिक basically east coast से है वही पर अपने parents के साथ रहता था वो लेकिन एक साल पहले उसके दोनों parents की अचानक मौत हो गई तो उसन कुसी की कोशिश चल रही है अब ये writer वाली बात Jennifer को बहुत पसंद आती है कि वो खुद में एक writer है वो भी true crime stories की अपने काम को लेकर काफे passionate है वो और काफे successful भी in fact उनके मदद से तो कुछ closed cases भी solve हो पाय थी उनके best sailing किताब double murder in the crown है वो तो असल में एक cold case था police खुने को नहीं पाय थी लेकिन जैनिफर अपने research के दोरान कुछ ऐसा evidences को ढूंट निकाली जिससर फाइनल इस case को एक ad मिला culprit पकड़ा गया और last year ही उसे सजा भी मिली तो अब एक ऐसी इंसान के contact में आकर Mick तो खुश होगा ही ना लेली से साथा तो वो उसके मां से बाते कर रहा थ On the other hand, Jennifer भी काफी impressed हो जुगी थी, Mick का बरताफ उसका nature काफी पसंद आता है उन्हें, at least Scott से दुख गई गुना बैतार है वो, इसलिए लीली को उसके करीब जाते दे कोई problem नहीं होती उन्हें, मगर कोई और जरूर था जिससे शायद problem हो रही थी, उनके अंजाने में को इन पर नज़र रख रहा था, उधरी सबसे अंचान लेली, अगले दिन Mick के साथ डेट पर जाती है और वहीं पर दोनों first time case भी करते हैं, जो coincidentally देख लेता है Scott, अब भी coincidence था, यह intentional वो दो नहीं पता, लेकिन उसे दिन से Scott हाथ धोकर Mick के पीछ पर जाता है, लेकिन बहुत कोश Isn't it strange? It's almost like Mick exists नहीं करता, मगर क्यों? इतनी से crazy किस बात की? एक जले यहीं बात समझाने Scott जाता है जैनिफर के पास, लेकिन वो उसे बहुत नारास थी, इसलिए उसकी एक नहीं सुनती, मगर उसके बातों को completely deny भी नहीं कर पाती है जैनिफर, आखिर सवाल Lily के safety का था, मगर खुद Lily इस बात को समझ पायता बना, Scott के बाद उपर भरोजा करके, वो Mick पर शक्काना नहीं जाती थी, और इसके लिए वो अपने मा से भी लड़ जाती है, उसे लगा था Atlas Kelly उसका साथ देगी, मगर वो तो पहले से skeptical थी, वो Lily को रोकते तो नहीं क्योंकि वो रुकने वाल के सामने बहुत insult करती है उसकी, और उससे दूर रहने के लिए भी कहती है, मगर Scott इस insult को आसानी से हजम नहीं करता, वो aggressively Lily पर चिलाने लगता है, और physically उसे hurt करने की कोशिश भी करता है, ठैक्फुली ठीक, यहीं समयमिक वहाँ जा पहुचता है, और Lily को बचा लेता है, मगर इसका after effect भयानक होता है, Scott अपना कुछता उस पर निकालता है, और दोनों में हाथ हबाई शुरू हो जाती है, और जब Lily उन्हें रोकने जाती है, तो Scott गलती से उस पर भी हाथ उठा दीता है, अब भले ही यह एक accident था, unintentional था, मगर इससे Lily Scott से और नफरत करने लगती है, माम अफिस में काम कर रही थी, तो हमें घर के बाहर एक अंजान शक्स दिखता है, उस पर नजल रखते हुए, उसने भी black hoodie पहना था, और दिखने में बिल्कुल उसी attacker की तरहा लग रहा था, जिसना Lily पर हमला किया था, क्या अभी उसका शिकार Jennifer बनने वाली है, हम देखते हैं, वो बहुत ही easily घर के पीछे वाले दर्वासे से घर में घुश जाता है, और एक रस्ती से Jennifer को strangle करने लगता है, बिचारी Jennifer, है प्लेसली छटपटा रही थी वो, लिली भी घर में नहीं थी, वो गई थी कैली के पास अपने घाव का इलाज करने, बट सही समय घर लॉट भी जाती है वो, और शायद उसे देखकर ही वो अटाकर भाग भी जाता है, तब तक Jennifer बेहोश हो चुकी थी, तो लिली ही पैलमेटिक्स को कॉल करती है, और साथ में चार्ल्स को भी, पुलेस आती है, पूरे घर की तलाशी ली जाती है, और उसे सर्च के दोड़ान उने एक फो अगर Jennifer नहीं मानती, मजबूरन लेली को स्कॉर्ट का नाम बताना ही पड़ता है, और उधर चार्ल्स को भी उस फोन के ओनर का नाम पता चल जाता है, जो कोई और नहीं खुद स्कॉर्ट ही था, इन फैक्ट उस फोन में तो कुछ ऐसे फोटोस भी थे, जिससे क्लियरली पत किसे को समझने में दे नहीं लगती, ये पूरा खेली स्कॉर्ट के जैली से का था, लेली उसे इग्नोर कर रही थी, ये शाद इससे सहन नहीं हुआ, उसने जरूर उसे डिस्टॉप करने के लिए ये सब प्लान किया होगा, और लेली की लाइफ में मिक के एंटर करने के बा उसने उसे घर से निकाल जो दिया था, और उसके बेटी ने आज सब के सामने उसका इंसर्ट किया, तो हो सकता है अपनी हुमिलेशन का बतला ले रहा हो स्कॉर्ट, कारण बहुत कुछ था, साथ मैं एविडेंस भी, तो इधर स्कॉर्ट को अरेस्ट किया जाता है और उस पासे बॉटल पर आ था, मगर एक्चॉल रीजन आटिपसी के बाद ही पता चलेगा, तो जब तक उसका रिजल्ट नहीं मिल जाता, चाहाँ स्कॉर्ट के खिलाफ सारे एविडेंस से स्कॉर्ट करने में लग जाता है, क्योंकि उसे पता था, कि स्कॉर्ट ही काफिर रिच इंफ्लेंशन फैमिली से बिलॉग करता है, उसके गुना साबित करने के लिए उसे किसे ठो सबूत की जरूरत होगी, और उसका डियाने टेस्ट ही होगा वो सबूत, अधिस नीम टाइम हम लिली को देखते हैं, कैली से बात करते हुए, भली वो कम्प्लीटली कन्वेंस्ट थी कि स्कॉर्ट नहीं उन पर हमला किया था, लेकिन कैली यकीन नहीं करती, पिछले के सालों से जानते हैं वो एक दूसरे को, हाँ वो थोड़ा बत्तमीज जरूर है, लेकिन लिली को हर्ट करने जैसा काम वो कभी नहीं करेगा, आइचली कैली का शक तो बार-बार मिक के त करा था, मगर कैली चोड़े चुपे अपना इंवेस्टिगेशन स्टार्ट कर दीती है, सबसे पहले मिक का बोट का रेजिस्ट्रेशन चेक करती है वो, और सर्प्राइजिंगली उस लिस्ट में उसे मिक का नाम कहीं नहीं मिलता, फाइनली एक ड्रास्टिक स्टेप लेती ह एक दिन चोड़े चुपे वो मिक का पीछा करती है और मौका मिलते ही घुस जाती है उसके बोट में, उसे मिक की किसी परसनल डॉकमेंट्स के दलाश थी, आईटी जैसा कुछ, लेकिन बहुत ढोडने पर भी उसे ऐसा कुछ नहीं मिलता, फाइनली, क्लॉसेट के अंदर ए माइकल ग्रेंचर, साथ में कुछ फोटोस भी थे, जैनिफर और लेली के, और इन में से कुछ फोटोस तो कई मैंने पहले की थी, जब मिक से उनके मुलाकात भी नहीं हुई थी, फिर ही फोटोस उसके पास कैसे आए, इसका जबाब ढूने में कहली को जादा वक्त नहीं ल इसको रियोपेन करके मौत की सजा दिलवाय थी उसने खूनी को, जो कोई और नहीं माइकल ग्रेंचर के फादर थे, ती फेमस क्राउन हिल किलर, और अगर इस आईडी के मुताबिक में का असली नाम माइकल ग्रेंचर हो, तो इसका मतलब में इस खूनी का बेटा है, तो इस इनवक्त वो लिली को भी वाँन करना चाहती थी, मगर उसे वो मौका नहीं मलता, मेंक उसे देख लेता है और वहीं पर चोग करके उसे माड भी डालता है, मगर इस सब के बीच उसे पता नहीं जलता, कब लिली ने कॉल किया और कैली ने चुपके से उसे रिसीव कर ली, प हर इंधी मीन टाइम चॉल्स को पता चलता है स्कॉर्ट बे कसूर है क्योंकि हमले के वक्त पूरा समय तो फो क्लब में था सिसे जब फटेच है उसके सबूत दूसरे तरफ उसका डियने उस हूटी में मिले डियने से मैच बलकु भी नहीं कर रहा था और जिससे मैच कर रहा था उसके इस केस से कोई लेना देना ही नहीं था या फिर था पुलिस को पता चलता है ये हूटी असरमस होमलेस वागबॉंड का है जिसके लाश उन्हें का सुभा में ली थी और लिली के कपर उपर जो खून लगा था वो भी इसी का है लेकिन वो कोई नॉर्मल सिटिजन नहीं है बलके एक क्रिमिनल है बस दो सार पहले जल से निकला है वो तो उसका इस केस से रिलेटेट होना कोई आम बात तो नहीं हो सकता तो क्या कोई उसके जरीए सब करवा रहा था मीबे जिसने उसे ये काम दिया था उसने ये एक वाइल्ट कैस था मगर आखिर में यही काम आ जाता है उस बॉटल से मिझे फिंगर प्रेंट्स मीग के फिंगर प्रेंट्स से पूर्फेक्ली मैच कर रहा था वहीं असली कल्परित था स्कॉर्ट नहीं शाद इसलिए पुलिस टीशन आना नहीं चाता था वो और स्टैंडर्ड प्रोसीडियर के नाम पे फोटोस क्लिक करना फिंगर प्रेंट्स देने में भी दिक्कत हो रही थी उसे शायद अपने प्लान को कुछ सादा है फुल प्रूफ बनाने के कोशिश में था मिक लेकिन आखिरकार उसकी चोड़ी पकड़ी गई लेली के लिए ये सच चेकिन करना मुश्किल हो रहा था शाद इसलिए में जब उसे कॉल करता है वो और अपना आपको होल्ट नहीं कर पाती उसे एक अक्यूस करती है और कैली के बार में भी पूछती है इससे मिक अलर्ट हो जाता है और अपना फोन भी दोड़ देता है जिससे पुलिस और उसे ट्रैक ना कर पाए उधर चार्ल्स लेली को एक आफिसर के साथ घर भीच देते है जिससे वो उन पर नज़र रख सके और खुद जाते हैं मिक को ढोटने उसके बोट पे वहाँ उसे मिक तो नहीं मिलता लेकिन कैली की लाश दरूर मिल जाती है दूसरे तरफ स्कॉट कस्टेदे से आसाध हो चुगा था तो ऐसे में उसे अपने प्राइफिट डिटेक्टिव से एक मिसेज मिलता है कि उसे मिक के बारे में कुछ एक्स्क्लूसिव इंफरमेशन मिला है तो जितना जल्दी हो सके स्कॉट उनके आफिस आ जाए अब इसे देखकर तो स्कॉट का दिल गार्डिन गार्डिन हो जाता है और इमीडिटली वो उसके आफिस भी जा पहुचता है उसे लगा था जरू कुछ धमाकेदार होगा जिससे वो मिक को लिली के सामने नीचा कर पाएगा लेकिन वहाँ जाने पर उस इस डिटेक्टिव के लाश मिलती है और मिलता है मिक जो उसी के लिए इंतिजार कर रहा था बता चलता ही ये मिसेज तो एक्चुल एक ट्रैप था स्कॉट को यहाँ लाने का ताकि वो ये साबित कर सके कि स्कॉट ने इस डिटेक्टिव को पैसा दिया था मिक के खिलाफ नकली सबूत फोर्ज करने के लिए वो सब टीए ने, फिंगरप्रिंट का खिल सब नकली था स्कॉट का प्लान था उस डिटेक्टिव को तो मिक ने आलरेड़ी मार दिया था अब इस स्कॉट को भी मार डालता है वो भी कुछ इस तरह से जिससे लगे कि ये एक सुसाइट है अब सुसाइट क्यों? उसका पता हमें आके चलेगा अच्चुली ये उसके प्लान का फुर्स स्टेप था आधे से जाधा स्टेप सो भी बागी है तो फिलहाल स्कॉट के लाश को छुपा के में एक जाता है लीली के घर उसका ब्रेंड वाश करने बहाचा ओफिसर उन्हें गर्ट कर रहे थे उसे बिमार डालता है वो और फिर कॉल करता है लीली को उसे कहता है ये सब एक साजिश है उसे फसाया जा रहा है लेकिन वो शायद भूल चुका था कि ये फोन उसका नहीं है केली का है अगर उसना सच में कुछ किया नहीं होता तो उसके पास केली का फोन कहां से आया इस बात की भनक लगते ही में के आवास अचानक ही बदर जाती और पागुले की तरह घर में खुसने की कोशिश करने लग जाता है वो जेनिफर ने तब तक घर के सारे डोर्स और विडोस लॉक कर दिया था और चार्ल्स को भी कॉल कर चुकी थी मगर 911 पे कॉल नहीं लग रा था उनका वो ओफिसर भी मर चुका था उपर से घर में बिजली भी नहीं थी तो ऐसे में चार्ल्स के आने का इंतजार करने की सवा और कर भी क्या सकते थे थे दूनो फॉर्टनेटली चार्ल्स को आने में जादा देन नहीं लगती और वो सबसे पहले में स्विच आन करने जाता है मगर बहार निकलते ही मिक अचानक उस पर वार करके उसे बेहोश कर देता है और इसके कुछ दिर बाद ही अचानक ही घर का सिकियोटे अलाम बचने लगा था जब जैनिफर और लिली जाकर देखते हैं तो उन्हें बता चलता है उनका में दोर तूट चुका है मतलब मिक शायद घर में घुस चुका है अब ऐसे में उनका रगवाला कोई नहीं था उन्हें खुद ही खुद को सेफ करना था इसलिए जैनिफर लिली को उसके कमडे में जाकर दरवाजा लॉक करने के लिए कहती है और खुद एक चाकू लेकर मिक को ढूडने निकल पड़ती है इस अंधेरे में वो कहीं से उन पर अचानक वार करती इससे पहले वो ही उसे लोकेट करना चाती थी लिवेर रूम से उसे किसी के आहट आती है तो वो उसी तरफ जाती है मगर वहां उसे मेक नहीं बलके चार्ल्स मिलता है मेक नहीं उसके हाथ पैर और मूँ बात के छोड़ गया था मगर वो खुद था कहां इसका जबाप लिली को मिलता है क्योंके मेक उसके कमड़े में उसके पीछे ही खरा था लिली के वहाँ जादी ही वो उसे पकर लेता है और प sorta गुणा कबूल कर लेता है उसने लिली को कितने दिनों से stock किया का इसे सारा plan ready किया और कैसे धीरे धीरे Scott को अपने जाल में फसा कर उसा sq recomp fest बना कर अपने plan को अंजाम दिया उसी ने तो उसके phone को चुटाया था जिससे उसमें Lily के फोटोस डाल सके और उसके गारी के trunk से जो हूटी मिली थी वो भी उसी ने रखा था यहां पर में किये भी accept कर लेता है कि उस criminal को भी उसेने हा किया था Lily पर attack करने के लिए जिससे उसे उसके life में entry मिल सके और फिर उसका गाम खतम होने के बाद उसने उस आत्मी को भी खतम कर दिया जिससे उसके रास्ते पर और कोई काटा ना रहे पिछले एक साल से सब कुछ प्लान किया था उसने और उसे हिसाब से execute भी किया ये उसके plan का आखरी पराफ था तो अभी उससे सचा है, accept करने में कोई problem नहीं थी कि कोई सब पता था, इसके बाद वो लिली को मारने ही वाला है इवन उसकी माँ और Charles को भी, कहीं कोई सुराक नहीं छोड़ेगा वो मगर इस सब का दोश पढ़ेगा बिचारे Scott पर और उस पर कोई दाग भी नहीं लगेगा plan बहुत अच्छा था, लेकिन ऐसा होता नहीं जैसे में एक दर्वासा खोलता है, Charles अंदर खुसने जाता है और मेक उससे शूट कर देता है उतर जैनिफर और लेली दोनों मिलकर हमला कर देते हैं मेक पड़ उनमें हाथ अपाई होने लगती है जिस चक्कर में उसके हाथ में थमाच जाक हो उसके अपनी पेट में खुस जाता है और वही पर उसकी मौद भी हो जाती है नेक सीन एक साल बात की है हम देखते है Charles बलकुल ठीक है और अपीवर जैनिफर और लिली के साथ उन्हीं के घर में रहता है जैनिफर के लिए उसके दिल में फीलिंग्स तो पहले सही था और पिछले साल उस हाथ से के बाद जैनिफर ने भी इस रिष्टे को अक्सेप्ट कर लिया है जिससे लिली बहुत खुश है अफ्टर आल अपने मा को अकेले स्ट्रॉगल करते दीखना उसे बलकुर भी पसन नहीं था उधर जैनिफर ने उस हाथ से पर एक स्टोरी भी लिखे है जिसके बतले उसे काफी जेन्टरस अमाउंट मिला है उस पर एक फिल्म जो बनने वाली है मगर उसने डिसाइट कर लिया है कि यह ही उसका लास्ट ट्रू क्राइम स्टोरी था इसके आगे वो फिर कभी इस जॉन्डर में नहीं लिखेगी अपने परिवार के मामले में और कोई रिस्क लेना नहीं चाती थी वो दोस्तों कहानी यहीं पर एंड हो जाती है काफी सब्स्टोरी थी मगर इंट्रेस्टिंग भी आपको यह वीडियो कैसे लगी राइट डाउन इन दे कमेंट सेक्षिन आज के लिए बस देता ही दोस्तों रहेंगे so much for watching this वीडियो बहुत चल मिलते हैं किसी और नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए take care टाटा